हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत है Testbook SuperCoaching के ऊपर। तो जल्दी से फटाफट से लाइव आ जाओ और हम लोग फिर शुरू करेंगे हमारी क्लास को। तो जल्दी से सभी लोग सेशन के लिंक को कर दो कॉपी और धड़ाधड़ शेयर करो, जितने मैक्सिमम लोगों के अंदर आप लोग इस क्लास को शेयर कर सकते हो। तो फिर हम लोग शुरू करते हैं हमारी क्लास को। तो गाइज आपको पता है रोज आपको एक गाना गाना है, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन, हो हो मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब एक दिन। तो रोज रोज ये बात बोलनी है और जल्दी ही हम लोग कामयाब हो जाएंगे। bpsc Tre 3.0 मेरे दोस्तों चुटकियों के अंदर आप लोगों का हो जाएगा। बस क्लासेस के अंदर लाइव आओ, जुड़ते रहो। कंप्लीट फिजिक्स मैंने आप लोगों को सिखा दी, तो मैंने कुल दो क्लासेस ली थी और पूरी की पूरी भौतिक विज्ञान फिजिक्स जो है आप लोगों को मैंने अच्छे से ढंग से एक्सप्लेन कर दी थी, सिखा दी थी। तो एक क्लास हमने, लास्ट क्लास हमने मैराथन टाइप ली जिसके अंदर हमने बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो प्रैक्टिस किए। अब अगली क्लास की अगर मैं बात करूं, आज की क्लास, आज की क्लास के अंदर पूरी की पूरी रसायन विज्ञान हम लोग खत्म करेंगे दोस्तों। तो एक शानदार बढ़िया हमारा मैराथन होगा। बहुत सारे क्वेश्चन हमें आज की क्लास में देखने हैं, पूरी स्पीड के ऊपर देखने हैं और जल्दी जल्दी इन्हें सॉल्व करना है। यहां से बाहर कुछ नहीं आएगा क्योंकि मैं आपको पूरी एनसीईआरटी का निचोड़ पढ़ा रही हूँ। bpsc Tre 1.0 2.0 में एनसीईआरटी प्लस एससीईआरटी दोनों का निचोड़ मैं करवा रही हूँ। आपके पेपर के अंदर एनसीईआरटी और एससीईआरटी ही पूछी गई थी और यही पूछी जाती हैं। तो एनसीईआरटी और एससीईआरटी हम लोग पूरी ढंग से बढ़िया लेवल के ऊपर कंप्लीट करेंगे। एक एक प्रश्न को समझते चलो और यही सारे क्वेश्चंस आपको आपके पेपर में देखने को मिलेंगे। तो good morning to everyone guys, जो जो क्लास के अंदर जुड़ गया है लाइव। शुरू करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। Boiling point of water on Celsius and Kelvin scale is. अगर मैं सेल्सियस स्केल और केल्विन स्केल की केल्विन पैमाने की बात करूं तो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर कितना होगा? गाइस यूनिट की कन्वर्जन, तापमान की यूनिट्स की कन्वर्जन सेल्सियस में, फ़ारेनहाइट में, केल्विन में, ये सारी चीजों की क्वेश्चंस आपसे एग्जामिनर पेपर में पूछता है। तो boiling point of water Celsius and Kelvin scale पे कितना होगा? 373, 273, 0, 273, 273, 373 या फिर 100 और 373। चलो भैया बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? क्या बात है, नेहा रानी कह रही है कि मैम रोज मैं आपकी क्लास रिकॉर्डेड फॉर्म में देखती हूँ, आज लाइव आई हूँ। नेहा जी बहुत बहुत स्वागत है आपके क्लास के अंदर और लाइव जुड़ा करो भैया, मजा आएगा। इस क्वेश्चन का right answer option number D है, 100 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, आपको बॉइलिंग पॉइंट वाटर का होता है। और एक चीज याद रखना, 100 मतलब टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस में 273 मिलाने पर टेम्परेचर इन केल्विन जो है वो आपका आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका राइट आंसर है। ठीक है, डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पे 273 मिलाकर आपके पास केल्विन का टेम्परेचर आ जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, 100 एंड 373। तो आपके पास वाटर बॉयल होता है 100 डिग्री सेल्सियस पर, 100 डिग्री सेल्सियस पर, और अगर केल्विन में बदलना है तो 273 से हम लोग ऐड करते हैं। एक और चीज याद रखना, एक और formula, temperature in degree Fahrenheit nine upon five temperature in degree Celsius plus बत्तीस के बराबर है। इनकेस आपको सेल्सियस में टेम्परेचर देकर फ़ारेनहाइट में पूछे तो निकाल लो, फ़ारेनहाइट का टेम्परेचर देके सेल्सियस में पूछे तो इस फॉर्मूले में डाल के निकाल लो। और ये क्वेश्चन आपके डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में इस टाइप के पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी ऐसी चीज है जो कि लीस्ट एनर्जेटिक मॉलिक्यूल्स है, जिसमें सबसे कम ऊर्जा प्रेजेंट है, गैसेस के अंदर, लिक्विड के अंदर, ठोस के अंदर, या फिर ऑल, सबके अंदर सेम ऊर्जा प्रेजेंट है। तो मुझे सबसे पहले बताओ कि सबसे कम लीस्ट एनर्जेटिक कौन है, गैसेस हैं, लिक्विड्स हैं, ठोस है, या फिर सब में सेम होती है। फटाफट फटाफट आंसर करो, फटाफट सेशन को शेयर करो, जितने लोगों के अंदर आप लोग इस क्लास को शेयर कर सकते हो। देखो पूरी स्पीड पे सॉल्व करेंगे <laughs> हम लोग, ठीक है, ताकि मैक्सिमम क्वेश्चंस को देख सके। ठोस इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सॉलिड्स। अगर मैं सॉलिड्स की बात करूं तो सॉलिड्स के जो पार्टिकल्स हैं, कण है, वो बहुत पास पास प्रेजेंट होते हैं। अगर एनर्जी की बात करूं तो ये मूव ज्यादा नहीं कर पाते हैं, इनके अंदर लीस्ट एनर्जी है, मूवमेंट नहीं है, गति नहीं है, गतिशील नहीं है, तो ऊर्जा जो है इनके अंदर सबसे कम होती है। और अगर मैं गतिज ऊर्जा के बारे में बात कर लूं, हाफ एम वी स्क्वायर दोस्तों वेलोसिटी पे डिपेंड करती है, वेग पर। जितना पार्टिकल बढ़िया वाइब्रेट करेंगे उतनी ही गतिज ऊर्जा उनके अंदर बढ़िया होगी। तो सॉलिड इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, ठीक है। एनर्जेटिक मॉलिक्यूल जिनमें इनफ बहुत ज्यादा एनर्जी होती है उन्हें एनर्जेटिक मॉलिक्यूल्स कहते हैं। अब सॉलिड के पार्टिकल्स इतनी पास होते हैं दोस्तों, स्पेसेस इतनी कम है तो क्या ही एनर्जी होगी इनके अंदर। जो गैसेस के पार्टिकल्स है वो दूर दूर हैं, इनमें बहुत एनर्जी होती है, तो हाईली एनर्जेटिक आपकी गैस है। Next question, which of these will not change the state of matter. दोस्तों निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी चीज है जो किसी भी पदार्थ की अवस्था में किसी प्रकार का बदलाव नहीं ला सकती? <laughs> ठीक है, चलो नूर, ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, ये आपके stet पेपर वन में भी आपकी मदद करेंगे यार, ऐसी कोई बात नहीं है। stet पेपर वन में आपकी मदद करेंगे। जो Bihar stet पेपर टू के लिए तैयारी करना चाहता है या फिर कोई ऐसा स्टूडेंट जो टीजीटी पीजीटी के लिए तैयारी करना चाहता है, वो मेरे साथ सिक्स पीएम पे मेरी क्लास में ज्वाइन करे। जो टीजीटी पीजीटी चैनल पे क्लास होती है छह बजे, आप उधर मेरे साथ ज्वाइन करो, जहां पे टीजीटी पीजीटी की शानदार तैयारी हम लोग करते हैं। उधर भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, बायोफिजिक्स, केमिस्ट्री, तीनों के तीनों मैं आपको पढ़ाऊंगी। तो निम्नलिखित में से कौन सी चॉइसेस हैं जो चेंज नहीं होती, जिसमें स्टेट ऑफ मैटर चेंज नहीं होता? तापमान है, क्रिस्टल है, एक क्रिस्टल का कुचलना है, दबाव है, या फिर हीट है, गर्मी है। बताओ। चलो भाई, निम्नलिखित में से कौन सी चॉइसेस है जो कि चेंज नहीं करेंगी स्टेट ऑफ मैटर? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर टू है, क्रशिंग ऑफ क्रिस्टल। तापमान के बढ़ने पर ठोस अवस्था से हम लोग द्रव्य में बदल सकते हैं भैया, चेंज होगा।
तापमान के बदलने पर द्रव्य से हम गैसीय अवस्था में बदल सकते हैं, इधर भी परिवर्तन होगा। प्रेशर के प्रेशर दाब आप लगाओ तो गैस अवस्था को द्रव्य में बदल सकते हो, ऊष्मा से भी हो सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी क्रिस्टल को क्रश करते हो फ्रेंड तो क्रिस्टल ठोस अवस्था में था, क्रश होने के बाद भी तो ठोस में रहेगा, तो ये सॉलिड ही रहेगा, इसके अंदर कोई चेंज नहीं होगा, ठोस का ठोस रहेगा। तो क्रशिंग हमेशा सेम स्टेट के अंदर रहती है, सिंपल सी बात, ठीक है। चलो, which of the following is incorrect option, निम्नलिखित में से गलत विकल्प कौन सा है ये आपको बताना है। Of the three states of matter the one is most compact is solid state. तीनों अवस्थाओं में से जो सबसे ज्यादा कॉम्पैक्ट है वो आपकी ठोसी अवस्था होती है, ठीक है। सॉलिड स्टेट में इंटर पार्टिकल स्पेसेस जो होती हैं वो बहुत ज्यादा कम होती है, एम्प्टी होती है या मिनिमम होती है। घनत्व जो होता है सॉलिड का जनरली ज्यादा होता है द्रव्य के मुकाबले में, या gaseous state rigid in nature होती है। गैसीय अवस्था मेरे दोस्तों नेचर के अंदर एकदम ऐसे रिजिड होती है, चेंज नहीं हो रही, रिजिड है। जल्दी से बता दो गलत कथन निम्नलिखित में से कौन सा है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताओ क्या है। चलो अनामिका तिवारी अलग से करवाऊंगी, मैंने आपको बोला था कि एक एक करके एक एक क्लास हम लोग करेंगे, ठीक है। आज पूरी रसायन विज्ञान खत्म करनी है, पूरी स्पीड के ऊपर खींच दो क्वेश्चंस, मैक्सिमम क्वेश्चंस क्लास में खत्म करने हैं। भौतिक विज्ञान में ऑलरेडी आपको करवा चुकी हूँ, जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ऐसे ही क्वेश्चन आप अपने पेपर में देखोगे, क्योंकि मैं ऐसे क्वेश्चन हैं ये एक तो डिफरेंट डिफरेंट बिहार के एग्जाम में पूछे गए। दूसरी बात दोस्तों, पूरी एनसीईआरटी के अंदर आपकी जो एक एक लाइन लिखी है ना, एक एक लाइन के ऊपर एक एक सवाल बना के मैं लेके आई हूँ, ताकि पूरी एनसीईआरटी का निचोड़ हो जाए। जिसको एनसीईआरटी का निचोड़ हो गया, एससीईआरटी का निचोड़ हो गया, उसकी कहानी ऑलरेडी फिट है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट क्या है, गैसियस स्टेट रिजिड होती है नेचर में, नहीं यार, ठोसी अवस्था नेचर में रिजिड होती है। सॉलिड स्टेट जो होते हैं वो नेचर में रिजिड होते हैं, गैसीय अवस्था जो है वो नेचर के अंदर रिजिड नहीं होती। तो ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, गैसीय अवस्था रिजिड नहीं है फ्रेंड्स, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, <coughs> ठीक है, क्लियर। ये रही गैस, ठोस आपकी रिजिड है। नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, शुष्क बर्फ क्या होती है, ड्राई आइस क्या होता है? चलो कम ऑन गाइस। सागरी कह रही है कि मैम आपको ढूंढना पड़ता है। अच्छा शाहिरा, मेरे को ढूंढना पड़ता है, आप याद रखो ना कि मैं दस बजे आती हूँ यार, ढूंढने की क्या जरूरत है, खो गए तुम कहाँ। तो आपको याद रखना है कि यार रितिका मैम दस बजे आती है तो मेरा टाइम याद रखो दस बजे। आप दस बजे टेट पीआरटी चैनल पे मुझे ढूंढो। जो टीजीटी पीजीटी की तैयारी करना चाहता है वो सिक्स बजे टीजीटी पीजीटी चैनल पे मेरे साथ आए, ठीक है। तो दोनों के दोनों सेशंस जो हैं हमारे इंपॉर्टेंट है। शुष्क बर्फ, dry ice friend, solid carbon dioxide, जो आपकी ठोस अवस्था में कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको हम लोग ड्राई आइस कहते हैं, उसे हम शुष्क बर्फ कहते हैं, ठीक है। आपकी कार्बन डाइऑक्साइड गैस के ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर लगाया जाता है, बहुत ज्यादा दाब लगाया जाता है।
ठीक है, इसके तापमान को कम करा जाता है जिससे कि आपको ड्राई आइस मिलती है, जिसको कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं। तो गैस भी दोस्तों बहुत ज्यादा दाब लगाने पर, तापमान के कम करने पर ठोसी अवस्था में परिवर्तित होती है और इसे ही हम लोग क्या कहते हैं, ड्राई आइस। ठीक है, क्लियर, इसे शुष्क बर्फ कहा जाता है। व्हाट इज फ्यूजन? संघलन क्या होता है, फ्यूजन क्या होता है? Change of liquid to solid, द्रव्य को ठोसी अवस्था में बदलना। Change of solid to liquid, ठोस को द्रव्य अवस्था में बदलना, ठीक है, द्रव्य को वाष्प में बदलना या फिर गैसीय स्टेट को, ठीक है, सॉलिड स्टेट में चेंज करना। बताओ। ठीक है, अर्चना कह रही है मैम शाम वाली क्लास का प्लेलिस्ट बनवा दीजिए, मैं टीम से बात करती हूँ, जरूर आपका प्लेलिस्ट बनवा दूंगी। फिलहाल आप इस क्वेश्चन का आंसर दे दो कि मेरे दोस्तों फ्यूजन क्या होता है ये बताओ। फ्यूजन याद रखना, ऑप्शन नंबर टू इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। जब भी कोई चीज ठोस से द्रव्य में चेंज होगी उसे फ्यूजन कहते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ना इस फ्यूजन शब्द में मिक्सअप हो जाते हैं, मतलब नहीं बता पाते। फ्यूजन जो होता है, संघलन जो होता है, सॉलिड से कोई चीज अगर लिक्विड में चेंज हो रही है तो उसे हम लोग फ्यूजन कहते हैं। मतलब बेसिकली पिघलना आपका फ्यूजन कहलाता है। कोई चीज मेल्ट हो रही है उसे फ्यूजन कहते हैं। दोस्तों देखो, सॉलिड से अगर कोई चीज द्रव्य अवस्था में जाएगी तो उसे हम फ्यूजन कहेंगे। ठोस से अगर द्रव्य से कोई ठोस बनेगी तो उसको सॉलिडिफिकेशन कहेंगे। जल से अगर कोई, मतलब द्रव्य से अगर कोई गैसीय अवस्था में जाएगी तो वो वाष्पीकरण होगा। गैस से द्रव्य बनेगी तो वो कंडेंसेशन होगा, संघलन होगा। ठोस से गैस में जाएगी तो उसे हम सब्लिमेशन कहते हैं, ठीक है। और जो आपके कपूर होते हैं वो सॉलिड से सीधा गैसीय अवस्था में चेंज होते हैं। हमारे जो नेफ्थलीन बॉल्स हैं, सर्दियों के कपड़े आप ट्रंक के अंदर डालते हो, नेफ्थलीन बॉल्स को बीच में फेंक देते हो कि यार ठीक है हमारे कपड़ों पे कीड़े शीड़े ना लगे। तो यहाँ पर भी सब्लिमेशन जो है ये आपका सॉलिड से कैसी अवस्था में, गैसीय अवस्था में चेंज हो रहा है। क्लियर हो गई बात सभी को? चलो गाइस फिर इसी बात पे आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा गैस है जो बलून्स के अंदर भरी जाती है, गुब्बारों में भरी? जैसे अब ऑब्वियसली यार वैलेंटाइन डे आ गया है ना, अब किसी को किसी को गुब्बारे देना, ओ बढ़िया गुब्बारे, तो आपको बताना है कि कौन सी गैस गुब्बारों में भरी जाती है। गुब्बारों में हवा भरने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है? हीलियम का, रेडॉन का, नाइट्रोजन का या फिर आर्गन का। चलो बताओ कौन सी गैस का उपयोग किया जाता है, ठीक है, बलून्स के अंदर, गुब्बारों के अंदर भरने के लिए, हीलियम का, रेडॉन का, नाइट्रोजन का या फिर आपके आर्गन का। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर वन है, हीलियम। ठीक है, हीलियम का उपयोग किया जाता है मेरे दोस्तों बलून्स के अंदर, क्योंकि लाइटेस्ट गैस है, हल्की गैस है। ऐसे आप बलून को छोड़ते हो बलून आपका उड़ जाता है। पीएच के ऊपर बहुत सवाल पेपर में पूछे जाते हैं, ठीक है। जितने भी आप bpsc का क्वेश्चन देखो, bpsc प्रीलिम एग्जाम के क्वेश्चन देखो, डिफरेंट डिफरेंट जितने भी bpsc ने आज तक सरकारी पेपर लिए ना, पीएच के क्वेश्चन हमेशा पेपर में देखे जाते हैं। तो ये रहा आपके पास पीएच का सवाल। कोशिश करो मेरे दोस्तों देख के इसका राइट आंसर क्या होगा। कंपाउंड्स जिनका पीएच वैल्यू सात के अराउंड होता है वो अम्लीय नेचर के होते हैं, एसिडिक।
ऐसे यौगिक जिनका पीएच जो है हाईली एसिड, मतलब जिनका पीएच वैल्यू हाई होता है वो अम्लीय नेचर के होते हैं। वाटर का जो पीएच है दोस्तों शून्य होता है। निम्नलिखित में से गलत कथन कौन सी है ये बताना है। रॉन्ग स्टेटमेंट, गलत कथन कौन सी है? ओनली वन थ्री टू थ्री या फिर वन टू थ्री। फटाफट से बताओ इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी होगी। मेरे दोस्तों सब बोल रहे मैम बी होगी। अरे सारी की सारी गलत हैं भाई, सारी गलत है। फर्स्ट भी गलत, सेकंड भी गलत, थर्ड भी गलत। कंपाउंड जिनकी पीएच वैल्यू सात के पास होते हैं वो अम्लीय होते हैं? बिल्कुल नहीं अम्लीय होते। यौगिक जिनकी पीएच वैल्यू हाई होती है वो अम्लीय होते हैं? बिल्कुल नहीं। वाटर की पीएच वैल्यू शून्य होती है? बिल्कुल नहीं। वाटर की पीएच वैल्यू सात होती है। ये है आपका पीएच स्केल। पीएच की फुल फॉर्म पहले तो समझो। पीएच का मतलब होता है potential potence of hydrogen minus log of H positive ion की कंसंट्रेशन आपका पीएच है। फ्रेंड्स पीएच स्केल जीरो से लेकर चौदह तक है। जीरो के आसपास जितनी भी वैल्यूज हैं स्ट्रॉन्ग ताकतवर अम्ल की हैं, और चौदह के पास जितनी भी वैल्यूज हैं वो ताकतवर क्षार की हैं। सात वैल्यू न्यूट्रल की होती है, यानी कि आपके पानी की, वाटर, जो कि ना तो एक अम्ल है ना तो एक क्षार है। जीरो से लेकर छह सात के बीच में जितनी वैल्यूज हैं वो आपकी अम्ल की हैं, और सात से लेकर चौदह तक जितनी भी वैल्यूज हैं वो आपके क्षार की हैं। अब मेरे को एक बात बताओ, मान लो मैंने कहा कोई ताकतवर अम्ल है जैसे HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ताकतवर होने का मतलब ये बहुत सारे H पॉजिटिव आयंस को छोड़ेगा। जैसे आप इसको पानी में मिलाओगे भर भर के H पॉजिटिव आयन छूटेंगे। जैसे H पॉजिटिव आयन बहुत ज्यादा छूटेंगे, इन H पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन सांद्रता बढ़ जाएगी। सांद्रता बढ़ी लेकिन बाहर जो साइन है वो माइनस का साइन है, नेगेटिव, तो पीएच का ओवरऑल आंसर जो है वो लेस हो जाएगा। <clears throat> ठीक है, पीएच का जो ओवरऑल आंसर है वो मेरे दोस्तों कम हो जाएगा। तो यानी कि कम के आसपास जो वैल्यू होगी वो मेरे दोस्तों आपकी एसिड की वैल्यू होगी, अम्ल की। ताकतवर अम्ल की वैल्यू जीरो के आसपास होगी, ताकतवर क्षार की वैल्यू चौदह के आसपास होगी, ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से कौन से फैक्टर पे इवेपोरेशन का दर जो है निर्भर करता है। <clears throat> सबसे पहले सतह क्षेत्र, द्रव्य का सतह क्षेत्र, दूसरा हवा का सूखापन, ड्राइनेस ऑफ एयर, तीसरा टेम्परेचर ऑफ लिक्विड, आपके तरल का तापमान। तो आपको बताना है कि किसके ऊपर कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसपे रेट ऑफ इवेपोरेशन, वाष्पीकरण का दर मेरे दोस्तों इन तीनों में से किस चीज के ऊपर निर्भर करता है, ये आपको बताना है। <clears throat> चलो फटाफट से लाइक करते चलो सेशन को यार, अच्छा लगे तो सेशन को शेयर करते चलो, और जितना करो कोशिश क्लास के अंदर लाइव जुड़ना है दोस्तों, लाइव। मैं आप लोगों की एक जल्दी क्लास लेके आने वाली हूँ, इतनी धमाकेदार, जिसमें सारे के सारे एक्ट्स, सारे के सारे नेशनल पार्क्स और सारी की सारी इंपॉर्टेंट डेट्स से रिलेटेड आपको मैं बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कराऊंगी। बेसिकली इस क्लास के अंदर मैं आपको याद करवाऊंगी, क्योंकि नेशनल पार्क्स खुद से याद करने बहुत मुश्किल है, इंपॉर्टेंट डेट्स खुद से याद करने बहुत मुश्किल है, और इंपॉर्टेंट एक्ट्स खुद से याद करने बहुत मुश्किल है। तो ये सारी चीजें जो है ये मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है। इवेपोरेशन वाष्पीकरण निम्नलिखित में से किस पे निर्भर करता है? ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड तीनों पर। देखो सतह क्षेत्र पर निर्भर करेगा। मान लो आप लोगों ने एक ड्रेस ली, आपने ड्रेस जो है, ठीक है, धो दी। अब एक बात बताओ, जब आप कपड़ा धोते हो तो उसको फैला फैला के तार पे सूखने के लिए डालते हो कि उसको फोल्ड करते हो? अगर मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूं, हम जब भी कपड़ा धोते हैं तो पहले उसको खोलते हैं, धोते हैं, फैलाते हैं और फिर तार के ऊपर डालते हैं, फोल्ड तो नहीं करते ना? क्यों फैला के डालते हैं? ताकि सतह क्षेत्र बढ़े। जितना सरफेस एरिया बढ़ेगा उतना ही इवेपोरेशन, वाष्पीकरण का दर मेरे दोस्तों इंक्रीज होगा। इंपॉर्टेंट। बाहर तापमान बढ़ेगा, मान लो गर्मी है, ठीक है, 40 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ गया, फटाफट से वाष्पीकरण होगा, द्रव्य फटाफट से गैसीय अवस्था में चेंज, कपड़ा सूख गया। वाष्पीकरण का दर टेम्परेचर के साथ भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बढ़ता है मेरे दोस्तों। सर्दियों में कपड़े धीमा धीमा सूखते हैं, गर्मियों में बड़ी तेज सूखते हैं क्योंकि तापमान ज्यादा होता है। ड्राइनेस ऑफ एयर, हवा का सूखापन, अगर हवा सूखी है, उसमें ह्यूमिडिटी नहीं है, आर्द्रता नहीं है, तो वाष्पीकरण का जो दर है वो मेरे दोस्तों आपका कम ज्यादा हो जाता है। अगर ह्यूमिडिटी हो, आर्द्रता हो ना, तो इवेपोरेशन कम होती है। जितनी आर्द्रता ज्यादा उतना वाष्पीकरण कम। मैं आपको एक एग्जांपल बताती हूँ कि ह्यूमिडिटी होती है। देखो यार, एयर की ना एक कैपेसिटी है, ठीक है, एयर की ना एक कैपेसिटी होती है कि एयर अपने अंदर कुछ वाष्पीकरण, कुछ वेपर्स को अपने अंदर होल्ड कर सकता है, उसको हम कहते हैं ये भाई एयर की कैपेसिटी है कि हम कुछ वेपर्स को अपने अंदर होल्ड कर सकते हैं। जैसे आपकी कैपेसिटी है, आप दो रोटी खा सकते हो तो आप दो ही खा सकते हो। जैसे मैं आपको तीसरी रोटी दूंगी ना, आप बड़ी स्लो स्लो खाओगे, आपको मन नहीं करेगा कि यार मैं क्या खाऊं क्या ना खाऊं, मेरा मन नहीं कर रहा, मैं दो रोटी में मेरा पेट भर गया। एयर के पास एक कैपेसिटी है कि वो जल वाष्पों को अपने अंदर होल्ड कर सकता है। जैसे ही मेरे दोस्तों आर्द्रता होती है, बारिश का मौसम होता है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है, वो वाटर वेपर्स ऑलरेडी एयर के अंदर प्रेजेंट है, जल वाष्प, आप उसके अंदर कपड़े सूखने के लिए डालोगे ना बारिशों के मौसम में बहुत स्लो सूखेंगे। एयर बोलेगी मेरे भाई पहले ही मेरे पास इतने वाटर वेपर है जितने मैं होल्ड कर सकता हूँ, यार मुझे और क्यों दे रहे हो, मुझे और नहीं चाहिए। तो वाटर वेपर, ठीक है, ये याद रखना, जो आपका वाष्प है, जितना एयर के अंदर वाटर वेपर ज्यादा होते हैं उतनी मेरे दोस्तों आर्द्रता ज्यादा होती है और उतने ही कपड़े स्लो सूखते हैं, वाष्पीकरण का दर कम होता है। क्लियर? ठीक है जी। अनामिका कह रही है कि मैम ईवीएस से पिछली बारी आपकी क्लास से आए थे क्वेश्चन, इस बार भी करा दीजिए। अनामिका डोंट वरी यार, मैं करवा ही रही हूँ, आप बस क्लासेस को अटेंड करते रहो। ये सारी चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो मैं पढ़ा रही हूँ। इस बार भी क्वेश्चन मेरी क्लास से आ जाएंगे, आएंगे, पक्का आएंगे, मुझे पता ही है, क्योंकि T R E 1.0, 2.0 दोनों में आए थे तो 3.0 में भी आएंगे। चलो, मैटर मेड अप होता है वेरी माइन्यूट पार्टिकल्स, ठीक है, जो आपके पदार्थ है वो बहुत सूक्ष्म कणों से बने होते हैं, ठीक है, जिन्हें परमाणु कहा जाता है। आपको बताना है दोस्तों, परमाणु जो है वो फर्दर विभाजित नहीं हो सकते। कौन से साइंटिस्ट ने परमाणु सिद्धांत दिया था, एटॉमिक थ्योरी दी थी, ये बताओ। उन्होंने कहा कि पदार्थ में सबसे छोटे परमाणु है, हम परमाणु को फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते। भैया परमाणु के अंदर कुछ नहीं है, सबसे छोटा परमाणु है। J J Thomson, Rutherford, Niels Bohr या फिर जॉन डाल्टन। गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option number 4, John Dalton. Scientist John Dalton ने ऐसा कहा कि जो परमाणु होते हैं वो सबसे छोटे होते हैं। मैटर क्या है? हर वो चीज जिसका मास हो, द्रव्यमान हो और वो जगह घेरे। जैसे कि ये मेरा पानी का ग्लास, इसका द्रव्यमान है, बिल्कुल है, क्या ये जगह घेरता है? हाँ। हाथ पे रखो तो जगह घेर रहा है, टेबल टेबल पे रखो तो जगह घेर रहा है। अब ये मेरा पेन का कप है मेरे दोस्तों, ठीक है, पेन स्टैंड, क्या इसका द्रव्यमान है? बिल्कुल है। अगर मैं इसको अपने हाथ में रखूं क्या जगह घेरता है? हाँ। टेबल पे रखूं जगह घेरता है? हाँ। तो ये भी एक मैटर है, मैं भी एक पदार्थ हूँ, आप भी एक पदार्थ हो, क्योंकि हमारा द्रव्यमान है, हम जगह घेरते हैं। जॉन डाल्टन ने बोला कि जितने भी पदार्थ होते हैं ना, आप, मैं, पेन, फोन, टेबल, चेयर, ये सारे के सारे सबसे छोटे परमाणु से बने होते हैं और परमाणु से छोटा कुछ भी नहीं है, ऐसा कहा जॉन डाल्टन ने। लेकिन इनकी थ्योरी गलत प्रूफ हुई क्योंकि जे जे थॉम्सन नाम के साइंटिस्ट ने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की, ठीक है, प्रोटॉन की डिस्कवरी गोल्डस्टीन ने की, ठीक है, आपकी जेम जेम्स चैडविक ने दोस्तों न्यूट्रॉन्स की डिस्कवरी की। तो ये सारी बातें ध्यान रखना। और जॉन डाल्टन की थ्योरी फेल हो गई, लेकिन फिर भी बहुत ज्यादा क्वेश्चन इनसे पूछे जाते हैं कि परमाणु सिद्धांत कौन से साइंटिस्ट ने दिया, वह जॉन डाल्टन। जिस जिसको नहीं पता, ठीक है, वो मेरे दोस्तों लिख दो। जिस जिसको नहीं पता था चैट में लिखकर याद कर लो कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं जो नेगेटिवली चार्ज होते हैं आपके, ठीक है, very very important. Protons positively charged है और ये है आपका न्यूक्लियस जो आपका केंद्रक है। चलिए गाइस आगे, which of the following chemical is used to disinfected water, निम्नलिखित में से किस रसायन का उपयोग पानी के आपके पानी को कीटाणु रहित करने के अंदर किया जाता है? क्या क्लोरीन है, वॉशिंग सोडा है, सिलिका है या फिर कोयला है? फटाफट से बताओ, पानी में से आपको जर्म्स हटाने हैं, मैं किसका इस्तेमाल करूं, क्या डालूं? शाबाश, सबने बोला मैम क्लोरीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, मान गए। जैसे हम पानी में क्लोरीन डालते हैं ना, जितने भी उसके अंदर कीटाणु होते हैं वो सारे के सारे मर जाते हैं और एकदम पानी साफ हो जाता है। अब यहाँ पर लिखे वॉशिंग सोडा, क्या दोस्तों आप लोग मुझे वॉशिंग सोडा का रासायनिक सूत्र बता सकते हो? <clears throat> बताओ, वॉशिंग सोडा का केमिकल फॉर्मूला, रासायनिक सूत्र क्या होगा, मुझे कौन बताएगा दोस्तों? Washing powder Nirma, washing powder Nirma, सुना है, दूध सी सफेदी, गाइस निरमा से आई, सुंदर कपड़े भी खिलखिल जाई। तो वॉशिंग सोडा का क्या होता है केमिकल सूत्र, ये बताओ, ठीक है friends. Na2CO3 dot ten H two O, इसको हम लोग वॉशिंग सोडा कहते हैं, ये याद रखना। अगर मैं बात करूं NaHCO3, इसको बेकिंग सोडा कहा जाता है, ये क्वेश्चन भी पेपर में आता है। एग्जामिनर पूछता है प्लास्टर ऑफ पेरिस क्या है, C S O four dot half H two O आपका पीओपी है। ये सारे केमिकल सूत्र आपको याद होने चाहिए क्योंकि इनसे हर बारी प्रश्न आता है आपके पेपर में। और क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों पानी में से सारे के सारे ऑर्गेनिज्म, हार्मफुल ऑर्गेनिज्म जो हमारे पानी को गंदा बनाते हैं, जो कि हमारे शरीर को नुकसान दे सकते हैं, उनको मारने के लिए क्लोरिनेशन की जाती है, क्लोरीन का इस्तेमाल किया जाता है। गाइज अगला सवाल, दो तत्व हैं एक्स और वाई, इनका द्रव्यमान संख्या सेम है लेकिन इनके मतलब इनके मास नंबर सेम है लेकिन इनके एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, एक का ट्वेंटी है एक का ट्वेंटी वन है। ये एक्स और वाई क्या है, आइसोटोन्स हैं, आइसोबार्स हैं, आइसोमर्स हैं या फिर आइसोटोप्स हैं, बताओ। चलो।
बताओ। दो एलिमेंट्स एक्स और वाई, ठीक है, जिनका सेम मास नंबर है बट एटॉमिक नंबर उनका अलग अलग है, ट्वेंटी है एक का ट्वेंटी वन। ये एक्स और वाई आइसोटोन्स होते हैं, आइसोबार्स होते हैं, आइसोमर्स होते हैं, आइसोटोप्स होते हैं। थैंक्स। पूजा पूजा कह रही है कि मैम आप अच्छा पढ़ाते हो। दोस्तों फिर फिर भी आप लोग लाइव नहीं आते हो यार, फिर भी आप लोग क्लास को लाइक नहीं ठोकते हो ना, सिर्फ देख के चले जाते हो, तो ऐसा लगता है कि यार अच्छा ही पढ़ाने का क्या फायदा, मेहनत करने का क्या फायदा, इससे अच्छा तो बेकार ही पढ़ा दो, ठीक है, कम से कम नल्ले नल्ले क्वेश्चंस कराऊंगी तो आप लाइव तो आ जाओगे। ऐसे मत करो यार, मैं क्वालिटी पढ़ा रही हूँ आपको पता है एनसीईआरटी की पूरी किताब और एससीईआरटी की पूरी किताब का एक एक लाइन से एक एक प्रश्न बना के मैं आपको सॉल्व कराती हूँ, तभी टीआरई वन पॉइंट और टू पॉइंट ओ में जो जो मैंने पढ़ाया था वो पेपर में आया था। उसका रीजन ये है कि आपको सारी एनसीईआरटी, अब मैं पूरी किताब नहीं करवा रही हूँ, किताब की एक एक लाइन के प्रश्न करवा रही हूँ ताकि आपको प्रश्नों का भी पता चले, कंटेंट भी तैयार हो जाए। वो जस्ट इसलिए कि आप लोगों की तैयारी जोरदार हो जाए। जिसके पास एनसीईआरटी एससीईआरटी पूरी ढंग से आती है वो ऑब्वियसली पेपर को निकाल लेता है। इन दोनों के बेसिस के ऊपर ही विज्ञान पेपर में पूछी जाएगी, ठीक है, पर्यावरण पेपर में पूछी जाएगी। आपकी मेन तो विज्ञान है, ठीक है, और आपके जितने एक्ट्स हैं, जितने वो हैं डेट्स आपके नेशनल पार्क्स, ये भी मैं आपको क्लास में याद कराऊंगी, बस लाइव जुड़ जाया करो यार। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आइसोबार्स है। देखो दो बातें हैं, आइसो शब्द का मतलब होता है सेम, और बार, आप अगर पंजाबी लैंग्वेज को जानते हो तो बार को बोलते हैं पार। जैसे बंदा बोलता है कि तेरे में बहुत पार है, है ना, तो बहुत भारी है, तेरे में बहुत बार है। तो आइसो का मतलब सेम है और बार का मतलब है भार, याद रखना। तो आइसोबार वो होते हैं जिनका मास नंबर जो है वो आपका सेम होता है, लेकिन इनका जो एटॉमिक नंबर है वो आपका डिफरेंट होता है। तो इनकी द्रव्यमान संख्या सेम होती है लेकिन इनकी परमाणु संख्या अलग होती है, उसे हम आइसोबार कहते हैं। गाइस तो यहाँ पे आप देखो 40 40 40 मास नंबर तीनों का सेम, लेकिन परमाणु संख्या तीनों की अलग। इधर देखो, इधर ये आइसोटोप है, समस्थानिक है, समस्थानिक के अंदर परमाणु संख्या तीनों के बराबर है, एक एक एक, लेकिन द्रव्यमान संख्या इसकी एक है, इसकी दो है, इसकी तीन। कोई मेरा भाई ऐसा है क्लास के अंदर, ऐसा स्टूडेंट जो बोल दे कि जो बोल दे कि मैम एक प्रॉब्लम है कि मुझे ये भी नहीं पता कि एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या क्या होती है। चलो सबसे पहले मैं आपको वो सिखा देता हूँ। अगर किसी को कुछ बेसिक से भी नहीं आता ना, तब भी मैं आपको सिखाऊंगी। क्लास में खास बात यही है कि अपन बनेंगे जीरो से हीरो, जीरो टू हीरो, ठीक है। सुनो, अब एटॉमिक नंबर, परमाणु संख्या का मतलब होता है कितने प्रोटॉन्स प्रेजेंट हैं। प्रोटॉन्स ना आपके परमाणु के अंदर प्रेजेंट होते हैं जिन पे पॉजिटिव चार्ज होता है। जितने प्रोटॉन्स होते हैं ना उतने इलेक्ट्रॉन्स भी होते हैं जिनमें नेगेटिव चार्ज होता है, इसे परमाणु संख्या कहा जाता है, एटॉमिक नंबर, ठीक है। द्रव्यमान संख्या क्या होती है? देखो द्रव्यमान एक परमाणु का ना उसके सेंटर में प्रेजेंट है, मास।
मास नंबर क्या होती है? द्रव्यमान संख्या न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन का सम। तो आपके न्यूट्रॉन हो गए, आपके प्रोटॉन हो गए, इन दोनों का जोड़ आपका द्रव्यमान संख्या कहलाता है, मास नंबर कहलाता है। फ्रेंड्स ये बातें ध्यान में रखना, आपको पता होनी चाहिए। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट हमेशा सही है, <coughs> करेक्ट है? एक एटम जो होता है परमाणु, उसके पास equal number of protons and electrons present होते हैं। एक परमाणु के पास बराबर नंबर है इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन के, एक परमाणु के पास बराबर है प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, और एक परमाणु के पास इक्वल है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन तीनों। जल्दी से मुझे बताओ निम्नलिखित में से कौन सा जो ऐसा कथन है आपका जो सही है, करेक्ट स्टेटमेंट निम्नलिखित में से कौन सा है, बताओ। <clears throat> चलो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर वन है। एक परमाणु जिसमें इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या एक समान होती है, ठीक है, याद रखना। परमाणु के अंदर दोस्तों हमेशा इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रोटॉन की संख्या के बराबर होगी और इसे ही हम लोग एटॉमिक नंबर कहते हैं, परमाणु संख्या कहते हैं। और जिनकी परमाणु संख्या सेम होती है उन्हें समस्थानिक कहा जाता है, आइसोटोप्स कहा जाता है नेचर के अंदर। ये बात सभी लोग ओके रखना, याद रखना। पहला मॉडल परमाणु का किसके द्वारा दिया गया था? गोल्डस्टीन द्वारा, रदरफोर्ड द्वारा, जे जे थॉम्सन या फिर नील बोर? मुझे फटाफट से बताओ पहला मॉडल एटम का किसके द्वारा दिया गया था? भाई सेशन के अंदर एक एक आंसर को करते चलो, सेशन को लाइक ठोकते चलो। जो जो प्रश्न मैं करवा रही हूँ एनसीईआरटी किताब की एक एक लाइन है, और ये सारे क्वेश्चन आपके बिहार के एग्जाम्स के अंदर ऑलमोस्ट इनमें से पूछे गए क्वेश्चन है, तो प्लीज ढंग से एक एक क्वेश्चन को कर लो। जिसके पास एनसीईआरटी और एससीईआरटी की पकड़ है ना, वो हर एक क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है पेपर के अंदर। फर्स्ट मॉडल किसके द्वारा दिया गया था? जे जे थॉम्सन द्वारा। दोस्तों एक चीज याद रखना, इन जे जे थॉम्सन साइंटिस्ट ने ही इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी और पहला मॉडल जो है वो इनके द्वारा ही दिया गया था, जे जे थॉम्सन द्वारा। इन्होंने कहा कि जो परमाणु होता है, परमाणु के अंदर ये पॉजिटिव चार्ज है पूरा और इलेक्ट्रॉन जो है ऐसे बीच में एम्बेडेड है, इलेक्ट्रॉन्स बीच में इस प्रकार से फंसे हुए हैं, ये बात याद रखना। तो जे जे थॉम्सन ने पहला मॉडल दिया था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक एटम का, एक परमाणु का। ऑप्शन नंबर थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर, और इसका नाम था प्लम पुडिंग मॉडल। ये आपके जे जे थॉम्सन है। एग्जामिनर आपसे पूछता है इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी किसने की? जे जे थॉम्सन ने। एग्जामिनर पूछता है एटॉमिक थ्योरी, परमाणु सिद्धांत किसने दिया? आप बोलोगे जॉन डाल्टन ने। तो ये ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा प्रोसेस है जिसमें ऊष्मा ऊर्जा इस्तेमाल में नहीं आती, हीट एनर्जी जिसमें यूज नहीं होती? प्रकाश संश्लेषण है, थर्मल पावर प्लांट है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है, या फिर आपकी ट्रांसपोर्टेशन परिवहन है? बताओ।
देवशंकर कह रहे हैं मैम बैच लेना। देवशंकर बैच लेने के लिए यहाँ पे आपको ये लिंक नजर में आ रहा है बढ़िया सा, इस लिंक के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करोगे ना, लिंक के ऊपर क्लिक करते ही आपको आ, कोर्स का लिंक मिल जाएगा। वहां पे साइड पे लिखा है अप्लाई कूपन कोड कोर्स लेने के लिए, तो आप कूपन कोड लगा सकते हो रितिका, जिससे कि आप लोग कोर्स को बाय कर सकते हो। मेरे कूपन कोड पे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, तो जिस जिसको कोर्स लेना भैया वो ले सकता है और डिस्काउंट भी ले सकता है। कूपन कोड लगाने पे डिस्काउंट मिलेगा, आप डायरेक्ट लोगे तब नहीं मिलेगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, ओनली थ्री। देखो प्रकाश संश्लेषण के अंदर आपके पौधे बेचारे क्या कर रहे हैं, भोजन बना रहे हैं। तो प्रकाश संश्लेषण में पौधे नीचे से जल को अवशोषित करते हैं, खनिज को अवशोषित करते हैं और फोटोसिंथेसिस करके अपना फूड बनाते हैं। तो इसमें तो यूज हो ही रही है ऊष्मा ऊर्जा, ठीक है, आपकी इस्तेमाल में आ रही है, ठीक है। सेकंड, थर्मल पावर प्लांट की अगर मैं बात करूं, थर्मल पावर प्लांट में हम लोग जीवांश ईंधनों को लेते हैं, जीवांश ईंधनों को जलाते हैं, जलाने से स्टीम जो प्रोड्यूस होती है इसकी मदद से विद्युत बनाई जाती है। इधर भी यूज हो रही है यार, हंड्रेड एंड वन परसेंट यूज हो रही है। अगला मेरे दोस्तों, ट्रांसपोर्टेशन की बात करूं, परिवहन की, तो एक जगह से दूसरी जगह हमें जब जाना होता है, परिवहन करते हैं, तो पेट्रोल जो है ऊष्मा ऊर्जा की मदद से फूकता है, ठीक है, बर्न होता है, उसके बाद ऊर्जा प्रोड्यूस होती है और आपका गाड़ी स्कूटर चलता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी का प्रोड्यूस होना चुंबकत्व की वजह से इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म कहलाता है और इसमें कोई भी ऊष्मा ऊर्जा का इस्तेमाल नहीं होता, ये पॉइंट ध्यान में रखना। चलिए गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे चलते हैं। Read the following statement and choose the correct answer. ध्यान से फॉलोइंग स्टेटमेंट्स को पढ़कर सही कथन को चुनिएगा। आपका पॉलिस्टर एक प्राकृतिक रेशा है। पॉलिस्टर से कपड़ों, जो पॉलिस्टर होता है, जो पॉलिस्टर के कपड़े होते हैं उनमें कभी झुर्रियां नहीं पड़ती, रिंकल्स नहीं पड़ते, ये क्रिस्पी रहते हैं और इनको धोना आसान है, पानी को ज्यादा अवशोषित नहीं करते। टेरिलीन एक पॉपुलर पॉलिस्टर है। टेरिलीन मेरे दोस्तों एक पॉलिस्टर है। तो बताओ भाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। फॉलोइंग स्टेटमेंट को पढ़ो, देखो और बताओ कि सही कथन आपका क्या होगा। पॉलिस्टर एक प्राकृतिक रेशा है, कपड़े जो पॉलिस्टर के बने होते हैं उनमें कभी भी रिंकल्स नहीं पड़ते। पॉलिस्टर क्रिस्पी रहता है और इजी होता है वॉश करने को। टेरिलीन एक पॉपुलर पॉलिस्टर है। चलो भाई इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर फोर है दोस्तों, बी सी डी तीनों सही हैं। क्लोथ्स जो होते हैं पॉलिस्टर के बने होते हैं, उनमें कभी भी झुर्रियां नहीं पड़ती, पॉलिस्टर बढ़िया रहता है, अगर आप उसको धो तो उसमें जल अवशोषित नहीं होता, फुल पावर सूख जाता है दोस्तों। टेरिलीन एक बहुत ही ज्यादा पॉपुलर पॉलिस्टर है, बिल्कुल सही। ये एक प्राकृतिक रेशा नहीं है, पॉलिस्टर हमें प्रकृति से नहीं मिला, हम ईस्टर से ईस्टर की मदद से पॉलिस्टर को बनाते हैं। आपके जो कपड़े होते हैं पॉलिस्टर के बढ़िया होते हैं एकदम, कोई रिंकल विंकल इन पे पड़ता नहीं, एकदम बढ़िया झकास साफ, मतलब मस्त, प्रेस भी करने की जरूरत नहीं है। बहुत सारी ड्रेसेस पॉलिस्टर की बनाई जाती है। आपकी जो जैकेट्स होती हैं ये भी पॉलिस्टर की बनाई जाती है। और पॉलिस्टर कैसे प्रोड्यूस होता है, स्टेरिफिकेशन की जाती है इथाइलिन ग्लाइकोल और terephthalic acid. Friends very very important line है ये, एग्जामिनर आपसे पूछेगा पॉलिस्टर को बनाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, इथाइलिन ग्लाइकोल का और टेरिथेलिक एसिड का। इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरिथेलिक एसिड, इन दोनों की मदद से पॉलिस्टर बनता है। मैं तो बोलती हूँ चैट के अंदर ही दोनों बातें लिख दो, ठीक है, ये दोनों शब्द लिख दो, एक लिख दो इथाइलिन ग्लाइकोल और एक लिख दो टेरिथेलिक एसिड। ये क्वेश्चन आप देखोगे आपके पेपर में पूछा जाएगा, जिसके अंदर पूछेंगे कि आपका कैसे बनता है पॉलिस्टर, ठीक है, इथाइलिन ग्लाइकोल और टेरिथेलिक एसिड, ये याद में रखना सभी लोग। आगे बढ़ते हैं गाइस, रेडियो आइसोटोप जो कि कैंसर की ट्रीटमेंट में इस्तेमाल में आता है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन मैं इसलिए लेके आई हूँ क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर ऐसी दो चार और बातें हैं जो मैंने आपको पढ़ानी है, मतलब पढ़ानी क्या है, रिविजन के लिए क्वेश्चन है, रिविजन क्वेश्चन है। लिंक लगाने का इस क्वेश्चन के अंदर, लिंक का मतलब पता है क्या होता है, हम लोगों ने जो पीछे कुछ भी पढ़ा है उससे रिलेटेड हम लोग कनेक्ट कर कर चैट के अंदर लिखते हैं और याद करते हैं, इसको कहते हैं लिंक। दोस्तों कैंसर की ट्रीटमेंट में कोबाल्ट 60 इस्तेमाल में आता है, ठीक है, ठीक है। आयोडीन की अगर मैं बात करूं तो गोइटर की अगर मैं बात करूं, घेंगा, घेंगा नाम की बीमारी क्या है, आयोडीन की कमी की वजह से होती है। हमारे गले के अंदर जो थायराइड ग्लैंड होता है ना, वो थायरोक्सिन नाम के हार्मोन को रिलीज नहीं करता। तो अगर मैं आयोडीन की बात करूं घेंगे की, तो आयोडीन 131 की मदद से घेंगा ठीक होता है। सोडियम 24 किसमें मदद में आता है, कोई बता सकता है गाइस? सोडियम 24 किसके अंदर, ये आइसोटोप सोडियम का है, ये किस चीज में मदद में आता है, इसका क्या काम है सोडियम 24 का, मुझे कोई बता सकता है तो बता दो। एक्सीलेंट, मुसरत प्रवीण ने राइट आंसर दिया। सोडियम 24 आपका रक्त का थक्का जमा है या नहीं, ब्लड की क्लॉटिंग हुई है कि नहीं, इसके अंदर सोडियम 24 आपका मदद में आता है। और यूरेनियम 225 न्यूक्लियर रिएक्टर्स के अंदर दोस्तों यूज होता है। यूरेनियम 225 की बात करूं तो ये आपका यूरेनियम 235 न्यूक्लियर रिएक्टर्स में यूज में होता है। तो याद रखना आपके जो रेडियो आइसोटोप्स हैं इसके अंदर कैंसर ट्रीटमेंट में कोबाल्ट 60 इस्तेमाल में किया जाता है। Which of the following will not undergo sublimation? दोस्तों निम्नलिखित में से सब्लिमेशन किसमें नहीं होगी? कपूर में, अमोनियम क्लोराइड में, सोडियम क्लोराइड में या फिर आयोडीन के अंदर। कौन ऐसा है जो सब्लिमेशन नहीं दिखाता, बताओ भाई। चलो।
लेट स्टडी कह रहे कि मैम टीआरई 3.0 के लिए क्या पढ़ना है। देखो यार टीआरई 3.0 के लिए सबसे पहले तो सेशंस अटेंड करो यार, सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। जिसको पेड कोर्स लेना है वो पेड कोर्स ज्वाइन करे, फिर उसको कोई टेंशन की जरूरत ही नहीं है, उसकी तैयारी फुल पावर सेट। जिसको पेड कोर्स नहीं लेना तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं, जो नहीं लेना चाहता वो मेरे साथ ज्वाइन कर सकता है। आप टेन ए एम पे मेरे साथ जुड़ो सुबह, दूसरा आप मेरे साथ शाम को सिक्स पी एम पे जुड़ो। ये टीजीटी पीजीटी चैनल पे जुड़ने का, ये टेट पीआरटी, आप लोगों की तैयारी मैं करवा दूंगी, बस आप सेशंस के अंदर आओ, मेहनत करो और फिर कमाल देखो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सोडियम क्लोराइड। दोस्तों सब्लिमेशन क्या होता है? जब भी कोई चीज सॉलिड से ठोसी अवस्था से डायरेक्ट गैस बनती है ना, उसको अपन सब्लिमेशन कहते हैं। लवण NaCl सब्लिमेशन शो नहीं करता, ये सीधा सॉलिड से गैस नहीं बनता। कैम्फर कपूर शो करता है, अमोनियम क्लोराइड शो करता है, आयोडीन शो करता है, लेकिन सोडियम क्लोराइड कभी भी ठोस से गैसीय अवस्था में चेंज नहीं होता, ये सब्लिमेशन अंडरगो नहीं करते। नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, टेम्परेचर के चेंज के ऊपर एक और क्वेश्चन। मैंने आपको स्टार्टिंग के अंदर फॉर्मूला बताया था कि सेल्सियस को केल्विन के अंदर कैसे बदलना है। एक क्वेश्चन और सॉल्व कर दो ताकि मुझे गारंटी हो जाए कि आप लोगों को आ गया करना, ठीक है। आपके पास बॉइलिंग पॉइंट है डाई इथाइल ईथर का, एसीटोन का और एन ब्यूटाइल अल्कोहल का, ये है 35 डिग्री सेल्सियस, 56 डिग्री सेल्सियस, 118 डिग्री सेल्सियस। अब आप लोगों को बताना है केल्विन स्केल पर ये तापमान कितने होंगे। एक बार ये कन्वर्जन कर दो, क्योंकि एग्जामिनर बहुत जगह से ऐसे क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले पूछता है ऐसा यूनिट टेम्परेचर का क्या है, केल्विन। दूसरा वो आपको बोलता है डिग्री सेल्सियस को केल्विन के अंदर परिवर्तित करो। ये बहुत कॉमन क्वेश्चन है जो बहुत सारे पेपर में पूछा जाता है। <clears throat> चलो अनामिका तिवारी, आ, आपके पेड कोर्स के अंदर सारे ही सब्जेक्ट पढ़ाएंगे, ठीक है, सारे टीचर्स की क्लास आपको मिलेगी जिसमें सारे ही सब्जेक्ट आपके होंगे। तो आप अगर आपको ऐसा है तो आप टेक्स्ट बुक के नंबर पे एक बार कॉल करके कंफर्म भी कर सकते हो, अगर किसी को कुछ पूछना है बात भी कर सकता है, ठीक है। कोर्स के जब डिस्क्रिप्शन पे आप लोग जाते हो तो आपको वहां पे ऑलरेडी पता ही होता है कि कौन से टीचर क्या क्या पढ़ा रहे हैं, वो आगे वहां पे डिस्क्रिप्शन में लिखा ही होता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, 308 केल्विन, 329 और 391। बस इतना याद रखना, टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस में 273 को ऐड करने पे दोस्तों केल्विन के अंदर टेम्परेचर आ जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात ये है, ठीक है। चलिए अगला सवाल, तो ये याद में रखनी है, वेरी इंपॉर्टेंट। 35 डिग्री सेल्सियस में 273 मिलाया 308, 56 में 273 मिलाया 329 और 118 में मिलाया 391। गाइस अगला सवाल, which of the following is a part of inorganic impurities in sewage? आपके निम्नलिखित में से कौन से वाहित मल में अकार्बनिक अशुद्धियों का एक हिस्सा है? पेस्टिसाइड्स है, यूरिया है, फॉस्फेट है या फिर वेजिटेबल वेस्ट है, बता सकते हो? चलो।
डेजी शर्मा ने बोला कि मैम जो पीछे यूपी टीजीटी, देखो डेजी अगर आप यूपी टीजीटी की तैयारी कर रहे हो, किसी भी टीजीटी पीजीटी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो ना, ठीक है, तो उस केस में आप मेरे साथ सिक्स पीएम पे भी जुड़ो। दस बजे भी जुड़ना है सारे स्टूडेंट्स को, क्योंकि general science, general act, national park and all जो भी आपके क्वेश्चंस आएंगे वो हर पेपर में आएंगे। bpsc हर पेपर में जनरल पूछता है, तो जनरल के लिए दस बजे मैं जनरल क्लास लेती हूँ, लेकिन सब्जेक्ट बेस्ड जो क्लास आपको करनी है, जो हायर लेवल की क्लास है, टफ लेवल की क्लास है, उस क्लास के लिए आप लोगों को मेरे साथ जुड़ना है मेरे दोस्तों छह बजे। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। अगर मैं फॉस्फेट की बात करूं तो ये इनऑर्गेनिक इंप्योरिटी है, पेस्टिसाइड्स आपके ऑर्गेनिक इंप्योरिटी है, यूरिया भी और वेजिटेबल से वेस्ट भी। अकार्बनिक अशुद्धियां फॉस्फेट है जो कि आपके सीवेज के अंदर दोस्तों प्रेजेंट होती है, तो ये फॉस्फेट हमारे जो सीवेज में प्रेजेंट होता है ये इनऑर्गेनिक अशुद्धियां हैं। पेस्टिसाइड्स, यूरिया, वेजिटेबल वेस्ट, ये सारे के सारे कार्बोनिक हैं, ठीक है। चलो जी next question, which of the following is known as fundamental unit of element? एक तत्व का फंडामेंटल यूनिट कौन होता है? चलो जी <laughs> बताओ, एक तत्व का फंडामेंटल यूनिट आयंस हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, कंपाउंड्स हैं या फिर एटम्स हैं, बता सकते हो? शाबाश। एक तत्व का फंडामेंटल यूनिट, और जॉन डाल्टन ने ये एटॉमिक थ्योरी दी थी, याद रखना, ठीक है। लेकिन जे जे थॉम्सन ने उसके बाद इलेक्ट्रॉन्स हैं एटम्स के अंदर ये बताकर जॉन जॉन डाल्टन की थ्योरी को फेल कर दिया था। फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आते हैं, तो ध्यान से इन चीजों को देख लो कि अगर मैं परमाणु की बात करूं, पदार्थ में सबसे छोटा परमाणु होता है नो डाउट, लेकिन इस परमाणु के केंद्रक के अंदर न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स प्रेजेंट होते हैं और इलेक्ट्रॉन जो है इसके आर पार आर पार दोस्तों चक्कर लगा रहे होते हैं। This is an important part. चलो, कौन सा एलिमेंट लिक्विड है थर्टी डिग्री सेल्सियस के अबव? तत्व जो तीस डिग्री सेल्सियस के ऊपर द्रवित होता है वो सीजियम है, लिथियम है, सोडियम है या फिर मैग्नीशियम है। कम ऑन गाइस, फटाफट से बता दें इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। चलो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? कौन सा ऐसा तत्व है जो द्रव्य अवस्था में द्रव्य अवस्था में हो जाता है तीस डिग्री सेल्सियस से ऊपर? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ऑप्शन नंबर वन सीजियम है। तो सब लोग ध्यान से देखो, बहुत सारे लोग सोडियम लिख रहे हैं, नहीं। अगर मैं सीजियम के बारे में ठीक कमजोर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होती है, जैसे ही आप थर्टी डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाते हो वैसे ही आपका लिक्विड स्टेट के अंदर द्रव्य अवस्था के अंदर चेंज हो जाता है दोस्तों, ये बात ध्यान में रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़े। मैच करो कितने एटम्स प्रेजेंट होते हैं, केमिकल स्पीशीज आपको दे रखी है, इसमें कितने कितने परमाणु है, सीओ थ्री में कितने हैं, पीओ फोर में कितने हैं, पी टू ओ फाइव या सीओ। एग्जामिनर कभी कभी ये देखने के लिए कि हमारी बेसिक नॉलेज कितनी स्ट्रांग है, हमसे पूछ लेता है कि यार इन्हें क्या पता चलता है कि केमिकल स्पीशीज में नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, तो ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ जाता है, भैया करो।
गाइस वॉइस आ रही ढंग से? बिल्कुल वॉइस में कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स, वॉइस इज ओके। करना कैलकुलेट। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। ठीक है, अगर मैं CO3 की बात करूं तो CO3 के अंदर चार हैं, तीन ऑक्सीजन के कार्बन का। PO4 के बारे में बात करूं तो उसमें पांच है, P2O5 में सेवन है और CO में दो है। तो नंबर ऑफ एटम्स भी काउंट करने आपको आने चाहिए, क्योंकि एग्जामिनर हमसे बेसिक, जैसे अब स्टूडेंट्स डर जाते हैं CO3 टू नेगेटिव, अब कई क्या करते हैं ये तीन प्लस एक चार जुड़ के दो माइनस कर दिए, बोले भैया माइनस टू भी तो हो रहा ऊपर, ये माइनस टू आपका या प्लस टू माइनस थ्री ये आपका क्या बताता है, माइनस का मतलब इलेक्ट्रॉन्स ऐड हुए हैं, प्लस का मतलब दोस्तों इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं। ये माइनस और प्लस साइन हमें ये बताता है, इनका एटम से कोई लेना देना नहीं, परमाणु तो उतने ही है, ठीक है, एटम उतने, उनमें से इलेक्ट्रॉन्स ऐड हो गए हैं उनमें, या इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं, नेगेटिव और पॉजिटिव साइन ये बताता है। स्टूडेंट्स इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं PO4 पहले चार गिनेंगे प्लस एक बोलेंगे पांच, मैम फाइव माइनस थ्री दो, अबे नहीं रे पांच ही रहेगा, एटम अलग चीज है, इलेक्ट्रॉन उसके अंदर है, उनका निकलना बाहर पॉजिटिव साइन देता है इन यौगिक के ऊपर, उनका ऐड होना नेगेटिव साइन देता है एक यौगिक के ऊपर। ठीक है, क्लियर। चलो guys next question, most of the mass of an atom is concentrated in a small region called. जो मोस्ट द्रव्यमान है परमाणु का, अधिकतम अधिकांश द्रव्यमान एक छोटे से क्षेत्र के अंदर केंद्रित होता है, उसे न्यूक्लियस कहते हैं, ऑर्बिट कहते हैं, वैलेंस शेल कहते हैं, क्या कहते हैं? चलो हाँ डेजी, आप लोगों को एटलीस्ट इतना तो चाहिए कि जो अपीयरिंग स्टूडेंट है उनका क्वालिफाई तो होना ही चाहिए सीटेट का एग्जाम। ठीक है, आप लोगों को ट्वेंटी थर्ड फेब तक आवेदन करने का टाइम है, जिस जिसने फॉर्म भरना है, जो जो bpsc tre 3.0 के लिए एलिजिबल है वो तेईस फरवरी तक अपना फॉर्म भर दें। लास्ट डेट तेईस फरवरी है, लास्ट डेट के ऊपर मत जाएं क्योंकि लास्ट डेट पे साइट इतनी बिजी होती है कि आप फॉर्म नहीं भर पाओगे, तो जितनी जल्दी हो सके अपने फॉर्म को भर दो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर न्यूक्लियस है। आपके एक परमाणु के केंद्रक के अंदर इसका मैक्सिमम द्रव्यमान मेरे दोस्तों प्रेजेंट होता है। तो मैक्सिमम द्रव्यमान की बात करें तो ये आपका न्यूक्लियस के अंदर, केंद्रक के अंदर प्रेजेंट होता है, ये बात ध्यान में रखना। अगला क्वेश्चन कहता है वो टेक्निक जिसका इस्तेमाल किया जाता है फॉसिल्स की एज को ढूंढने के लिए, जैसे जीवांश की आयु को, आयु का ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है, कौन सी टेक्निक का? कार्बन डेटिंग का किया जाता है, क्रोमेटोग्राफी का किया जाता है, ट्रेसर्स का किया जाता है, या फिर एक्सट्रैक्शन का किया जाता है, ये बताओ। ठीक है, चलो वैसे तो गुंजन उम्मीद पूरी है कि रिजल्ट आ जाएगा, क्योंकि उन्हें भी पता है कि bpsc tre 3.0 के लिए आपको जरूरत है सीटेट के रिजल्ट की, तो जल्दी ही मेरे को तो लगता है कि कोशिश चल रही होगी, जिस हिसाब से इतनी स्पीड पे आंसर की जारी कर दी गई थी ऑफिशियल आंसर की, तो रिजल्ट भी हो सकता है आपका आ ही जाए। टेक्निक जिसको यूज किया जाता है जीवांशों की उम्र जानने के लिए, उसको दोस्तों कार्बन डेटिंग कहते हैं। अब एक्चुअली चक्कर क्या है, हर एक चीज ऑलमोस्ट कार्बन से बनी है, ठीक है। अभी कार्बन जो होता है ना, कार्बन 14 जो होता है बेसिकली सब में प्रेजेंट है, ये आइसोटोप है। कितना डीके हो रहा है, इसको ना कुछ समय लगता है डीके होने में। मान लो एक कंकाल मुझे नीचे से मिला, हमने चेक कर लिया कि कार्बन 14 रेडियो आइसोटोप से हमने इसे चेक कर लिया, हमने देखा कि यार इतना कार्बन का कंटेंट डीके होकर अब इस कंकाल के अंदर इतना बचा है। वहां से हमें पता चलता है कि यार इतना खत्म होने के लिए कम से कम भी इसको कितने साल लगे होंगे, मतलब 500 साल, 600 साल, 1000 साल, इतने सालों में ये इतना डीके हुआ। तो कार्बन की डीके को चेक कर कर हमें पता चल जाता है कि भैया ये जो कंकाल मिले हैं, जितने भी फॉसिल फ्यूल्स मिले हैं, जीवांश ईंधन मिले हैं, ये कितने साल पुराने। तभी तो ऐसे आर्कियोलॉजिस्ट ढूंढ के ऐसे बोलते हैं भैया हमें ये चीज मिली पृथ्वी के नीचे से, ठीक है, या फिर आपकी किसी जगह से, ये 500 साल पुरानी है, 1000 साल पुरानी, 2000, इन्हें कैसे पता कि ये इतने साल पुरानी है? क्योंकि कार्बन 14 की मदद से ये पता करते हैं कार्बन डेटिंग से कि कार्बन जो खत्म हुआ है कितना खत्म हुआ है इसके अंदर और कितने साल लगे होंगे उसको खत्म होने में, वहां से हमें पता चलता है। तो याद रखना, example of miscible liquids, miscible वो होते हैं जो आपस में मिक्स हो सकते हैं। एनसीईआरटी की एक एक लाइन आप देख रहे हो, मिसिबल लिक्विड जो है ना एनसीईआरटी में एक लाइन है, उस लाइन, ये लाइन इंपॉर्टेंट है, इससे प्रश्न आ जाता है। आपकी एनसीईआरटी और एससीईआरटी किताब की एक एक लाइन का निचोड़ है, एक एक लाइन का एक एक क्वेश्चन बना के मैं लेके आई हूँ, क्योंकि ऐसा ही एग्जामिनर क्वेश्चन फॉर्म करके देता है। और एनसीईआरटी और एससीईआरटी की एक एक लाइन हमारे लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन्हीं से आप देखोगे आपका पेपर बनेगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर 4 है, अल्कोहल एंड वाटर। आप अल्कोहल के अंदर जल मिलाओ, जो लोग लगाते हैं और लाके तीन पैग बल्ली है दोस्तों, उसके अंदर तो हम जैसे ही अल्कोहल के अंदर पानी को मिलाते हैं ये अच्छे से आपकी मिक्स हो जाती है। जैसे ही अल्कोहल पानी के अंदर मिक्स होती है, ठीक है, तो हम बोलते हैं कैसी नेचर के मिसिबल लिक्विड्स हैं, ठीक है, ये कैसी नेचर के हैं दोस्तों, ये मिक्स हो सकते हैं, ये आपस में मिसिबल लिक्विड है। तो अल्कोहल इन वाटर क्या है आपका एग्जाम्पल मिसिबल लिक्विड का। Suspension of chalk and water is separated by, आपका चौक और पानी का जो निलंबन है किसकी मदद से पृथक किया जाता है <clears throat> बताओ। अच्छा यार, अल्कोहल से ना मुझे एक चीज याद आई, मैंने आपको एक कोड पढ़ाया था ब्लेंडर प्राइड, अगर आपको याद हो, ठीक है। ब्लेंडर प्राइड बी से होता है बेस क्षार और पी से होता है पिंक। दोस्तों फिनोफ्थलीन हमेशा क्षार के साथ आपको पिंक कलर देते हैं, गुलाबी आंखें जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया, ठीक है। तो ये याद रखना मेरा गाना, और इस गाने से आप याद रखना कि जो फिनोफ्थलीन होता है वो क्षार के साथ गुलाबी आंखें पीला रंग देता है। Suspension of chalk and water, तो आपके पास पानी है, पानी के अंदर चौक है, इनको हम किस विधि से पृथक्करण करते हैं? निस्तारण से, अवसादन से, निस्यंदन से या फिर वाष्पीकरण से। <laughs> डिकेंटेशन, सेडिमेंटेशन, फिल्ट्रेशन या फिर evaporation. Suspension of chalk and water को किससे सेपरेट किया जा सकता है? बताओ भैया मेरे शेरों, आज केमिस्ट्री पूरी है।
पूरी, ठीक है। फिजिक्स ऑलरेडी आपको मैंने दो क्लास में पूरी करवा दी थी, एक एक क्लास में एक एक सब्जेक्ट उड़ा देंगे और फिर यहाँ से बाहर कुछ नहीं आएगा। आज तक टीआरई 1.0 का पेपर खोल लेना, जो जो मैंने पढ़ाया था तब तब सब पेपर में आया था। टीआरई 2.0 में भी सब पेपर में आया था जो मैंने पढ़ाया था, 3.0 के अंदर भी आएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर 3 है, क्योंकि मैं कुछ छोड़ूंगी ना ना यार, सब कुछ पूरा करवा दूंगी कंप्लीट, तो जब कुछ बचेगा ही नहीं तो मेरे दोस्तों फिर क्या ही होगा। फिल्ट्रेशन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। हमारे पास ना फिल्टर पात्र होते हैं, फिल्टर पात्र के अंदर ना दोस्तों छिद्र होते हैं, जो इन छेदों से बड़े होते हैं वो ऊपर रह जाते हैं, जो छोटे होते हैं वो नीचे चले जाते हैं। हमारे पास चौक का पाउडर है, हमारे पास इसके अंदर पानी है। जैसे हम फिल्टर पात्र में से गुजारेंगे, पानी छोटा है छेदों से तो पानी नीचे चला जाएगा और आपके फिल्टर पात्र में चौक जो है वो आपको मिल जाएगा। तो हम फिल्ट्रेशन की विधि से चौक के पाउडर को पानी से अलग करते हैं। एनसीईआरटी और एससीईआरटी किताब में ये पदार्थों का पृथक्करण कक्षा 6 का वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसके अंदर ये बात लिखी गई थी और ये क्वेश्चन पेपर में आता है। तो density of water is maximum at, जल अधिकतम, जल का घनत्व अधिकतम कहाँ होता है? 5 डिग्री सेल्सियस पर, 100 डिग्री सेल्सियस पर, 7 डिग्री सेल्सियस पर, ये 4 डिग्री सेल्सियस पर। फटाफट से चैट के अंदर सभी लोग लिख दो। क्लास अच्छी लग रही है तो भाई मेरे एक एक लाइक भी ठोकते चलो और क्लास के अंदर सभी लोगों को लाइव जुड़ना है। 10 AM सुबह और 6 PM सात को, 6 PM शाम को। Density of water maximum option number 4 इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 4 डिग्री सेल्सियस। गाइस 4 डिग्री सेल्सियस पर जो घनत्व होता है पानी का सबसे अधिकतम होता है, सबसे मैक्सिमम डेंसिटी 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर होती है आपकी वाटर की, ये बात ध्यान में रखने का। Next question, humidity present in the air is an example of, वायु के अंदर उपस्थित आर्द्रता डैश का उदाहरण है। गैस इन लिक्विड, द्रव्यमान जो आपका जो गैस है द्रव लिक्विड के अंदर द्रव्यमान विलयन में गैस में, gas in gas, liquid in liquid या फिर लिक्विड इन गैस। तो आर्द्रता जो प्रेजेंट होती है, आप बोलते हो कि यार बड़ा चिपचिपा मौसम है, बड़ी ह्यूमिडिटी है, मैं देख रही हूँ कि यार बहुत ही ज्यादा चिपचिप चिपचिप हो रही है यार, शरीर पर, मुंह पर, हर जगह पर, बारिशों के बाद हो ही जाती है ह्यूमिडिटी। अगर आप गोवा या मुंबई वाली साइड जाओ जहाँ बीचेस हैं, वहां तो वैसी हवा में आर्द्रता है। तो ह्यूमिडिटी प्रेजेंट इन एयर किसका एग्जाम्पल है ये आप लोग बताओ। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर 4 है, liquid in gas solution. Gas विलयन में जो द्रव्य है, लिक्विड है गैस सोल्यूशन में, उसे हम कहते हैं कि ह्यूमिडिटी प्रेजेंट है मेरे दोस्तों। ये रहा गैस, गैस के अंदर द्रव्य प्रेजेंट है लिक्विड, इसे आर्द्रता कहा जाता है। और आर्द्रता के बढ़ने पर वाष्पीकरण, इवेपोरेशन कम होता है, हम अभी पढ़ के आए। बारिशों के मौसम में आप कपड़े सूखने के लिए तार के ऊपर डालो, यार अच्छे से नहीं सूखेंगे मेरे भाई, क्यों नहीं सूखेंगे? क्योंकि ऑलरेडी वाष्प वेपर्स प्रेजेंट है वायु में।
तो वायु एक कैपेसिटी होती है यार वेपर लेने की। जैसे आपकी कैपेसिटी तीन रोटी खाने की, मैं आपको चौथी रोटी दूंगी, आप बोलोगे बस मैम पेट भर गया यार, मैं नहीं खा सकता भाई, मेरी कैपेसिटी खत्म हो गई। तो ठीक है, ऐसे ही एयर में भी कैपेसिटी है कुछ जल वाष्पों को अपने अंदर लेने की। जैसे ही आप ह्यूमिड इन्वायरमेंट के अंदर कपड़े सूखने के लिए डालते हो तो ये जो जल है ये वाष्पों में इतनी जल्दी कन्वर्ट नहीं होता, ये सूखते नहीं है, क्योंकि एयर लेता ही नहीं है, वो कहता है ऑलरेडी है मेरे पे, चल भाग मुझे नहीं चाहिए। Cooking gas is mainly mixture of two gases. रसोई गैस के मुख्य रूप से दो गैसों का मिक्सचर है। देखो सुनो मेरी बात, समय है कम, तैयारी करनी है जोरदार, पूरी मेहनत करनी है, जितना हो सके अपनी क्लास को इतने अच्छे से देखना है कि हम लोग एग्जाम को क्वालिफाई कर ले। तो एक क्लास में मैक्सिमम क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे। मैं धीमी गति से नहीं चलूंगी, मैं बढ़िया स्पीड से चलूंगी ताकि मैं आपको कम दिनों के अंदर सब कुछ पढ़ा दूं, समझ रहे हो? तो मेरी स्पीड को मैच करो। वैसे तो इतनी ज्यादा स्पीड नहीं है पर ठीक है, नॉर्मल गति से मेरी नॉर्मल स्पीड यही है, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बताओ कुकिंग गैस जो कि मेरे दोस्तों आपकी कौन सी दो गैसेस का मिक्सचर है। तो पूरे जोश में क्लास में जुड़ना और फटाफट चैट में आंसर करना है, अपने भी इतना टाइम नहीं है। जल्दी से बता दो इस क्वेश्चन का राइट आंसर गाइस आपका ऑप्शन नंबर थ्री है, ठीक है। आपका प्रोपेन और ब्यूटेन, अगर मैं बात करूं कुकिंग गैस की तो प्रोपेन और ब्यूटेन इन दोनों से मिलकर कुकिंग गैस बनती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जिसको हम एलपीजी कहते हैं। तो एलपीजी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है जो प्रोपेन और ब्यूटेन गाइस दोनों से मिलकर आपकी बनती है। आपके घरों के अंदर एलपीजी यूज होती है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। क्या आप लोग एक चीज जानते हो, इसकी ना कोई स्मेल नहीं होती, ठीक है, इसकी कोई भी स्मेल नहीं होती। अगर ये गैस लीक होना तो आपको कभी पता ही ना चले लीक हो रही है। आप सोच रहे हो मैं मैगी बनाने जा रहा हूँ अपनी किचन में, यस मैगी टाइम, आपने माचिस जलाई, बूम बन गई मैगी मेरे दोस्तों, भगवान के घर जाके खानी पड़ेगी। तो इसके लिए कि कुछ तो स्मेल हो, हमें पता तो चले कि एलपीजी लीक हो रही है, इथाइलिन मरकैप्टन याद रखना भाई मेरे, याद रखना, इथाइलिन मरकैप्टन क्वेश्चन पेपर में आ सकता है। इथाइलिन मरकैप्टन को डाला जाता है आपकी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस में ताकि इसकी कुछ स्मेल आए। जब गैस लीक होती है आपको स्मेल आती है ना, एलपीजी की स्मेल नहीं है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस में कोई स्मेल नहीं है। मैगी बनाने जाओगे भगवान के घर मैगी खा के आओगे, ठीक है। अगर गैस लीक हुई तो जो स्मेल आती है वो इथाइलिन मरकैप्टन की वजह से आती है, जिसमें हमें पता चलता है कि गैस लीक हो रही है, फटाफट से जाके नॉब को बंद करें। इथाइलिन मरकैप्टन को भाई चैट के अंदर लिखकर इसे याद कर लो। दोस्तों केमिकल फॉर्मूला पीओपी का क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का केमिकल फॉर्मूला क्या होगा ये आपको बताना है। C S O four dot two H two O, C S O four, C S O four dot half H two O या फिर C S O four dot two H two O. मुझे फटाफट से बताओ दोस्तों, अगर मैं आपसे पूछूं कि केमिकल फॉर्मूला पीओपी का क्या, अभी क्लास, क्लास की स्टार्टिंग में मैंने बताया था, ताकि अब आप आंसर दे दो, जल्दी से बता दो। याद रखना इस क्वेश्चन का right answer option number C है। एक चीज याद रखना, C S O four dot two H two O gypsum कहलाता है। जब हम इस जिप्सम को 373 केल्विन या फिर 100 डिग्री सेल्सियस पर हीट करते हैं ना, तो हमें C S O four dot half H two O बनता है और इससे ही पीओपी कहा जाता है, plaster of Paris. Very very important. रासायनिक सूत्र पेपर में पूछे जाते हैं। किसी की हड्डी वड्डी टूट जाए तो डॉक्टर क्या करते हैं, पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस चढ़ाकर उसकी हड्डी को पैक सही कर देते हैं। जितने भी आपके मॉन्यूमेंट्स हैं, स्टैचूज हैं, वो सारे पीओपी की मदद से बनते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस की मदद से। ये बात भी ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक्स और वाई आपके तत्व हैं जो कि बहुत रिएक्टिव है दोस्तों। ये इतने रिएक्टिव है कि इनको हमें केरोसिन के अंदर स्टोर करना पड़ता है। हम ऐसे ना खुले में नहीं छोड़ सकते, हम पानी के अंदर भी नहीं इन्हें रख सकते, हमें केरोसिन में रखना पड़ता है। ये कौन से दो ऐसे तत्व हैं जो इतने ज्यादा रिएक्टिव हैं, बताओ। चलो जल्दी से बताओ, ये कौन से दो तत्व हैं जो इतने ज्यादा रिएक्टिव हैं? एक्स और वाई किसी तत्व के हाईली रिएक्टिव हैं और इसलिए मेरे दोस्तों इनको स्टोर करना पड़ता है केरोसिन में। ये एक्स और वाई क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है सोडियम एंड पोटेशियम। तो अगर मैं सोडियम की बात करूं और पोटेशियम की बात करूं तो सोडियम एंड पोटेशियम जो है ये आपके केरोसिन के अंदर स्टोर किए जाते हैं, ठीक है। केरोसिन में इसलिए स्टोर किए जाते हैं क्योंकि इनका घनत्व ना केरोसिन से ज्यादा होता है, तो ये डूब के रहते हैं, डूबे है डूबे, ठीक है। नहीं तो अगर हल्का घनत्व होगा ना तो ये ऊपर फ्लोट करेंगे। जैसे ही आप खोलोगे इस ढक्कन को, एयर के साथ संपर्क में आके ये क्या कर देंगे, ब्लास्ट। आप पता है आपके पोटेशियम और वो इतने ज्यादा रिएक्टिव है ना सोडियम, आप पानी की टैंकी में उनको डालो एक बारी, पानी के अंदर ब्लास्ट हो जाएगी मेरे दोस्तों, टैंकी बूम, ठीक है। तो ये पानी के साथ और वायु के साथ बहुत बढ़िया रिएक्शन करते हैं। अब भैया हमें तो बचना है ना ऐसे रिएक्शनों से, तो हम क्या करते हैं, इन्हें केरोसिन के अंदर स्टोर करते हैं क्योंकि इनका घनत्व ज्यादा है। जिसका घनत्व ज्यादा होता है वो डूब जाता है गाइस, जिसका घनत्व कम होता है वो तैरता है, याद में रखना। एक्स एक सिंथेटिक फाइबर है, फिगर है, फाइबर है बेसिकली, जो रिजेंबल करता है दोस्तों ऊन से। तो यहाँ पे एक फिगर लगानी थी या रह गई वो, तो वो ऊन से, वूल से रिजेंबल करता है, उसकी शॉल बनाई जाती है, स्वेटर बनाई जाती है। एक्स क्या है? रेयॉन है, एक्रेलिक है, नायलॉन है या फिर पॉलिस्टर है। एक्स जो है एक सिंथेटिक फाइबर बेसिकली, मतलब मेरे दोस्तों वूल है बेसिकली, ठीक है। उसकी ना वो बनाई जाती है, शॉल्स बनाए जाते हैं, स्वेटर बनाए जाते हैं। तो एक्स क्या है? रेयॉन है, एक्रेलिक है, नायलॉन है या पॉलिस्टर है। आपसे सिंपल पूछा यार आर्टिफिशियल वूल किसको कहते हैं, खत्म। आप मेरी भाषा में लो क्वेश्चन, एनसीईआरटी में आपको दिया हुआ है आर्टिफिशियल वूल, एससीईआरटी के अंदर भी दिया हुआ है आर्टिफिशियल वूल किसको कहते हैं, उस पर ये क्वेश्चन है। एक्रेलिक को कहा जाता है फ्रेंड्स, याद रखना। देखो कुछ लोग रेयॉन आंसर लगा रहे हैं, रेयॉन को आर्टिफिशियल सिल्क कहा जाता है, ये कृंतक रेशम है, ठीक है। नायलॉन मेरे दोस्तों पहला फर्स्ट मैन मेड फाइबर है। पॉलीस्टर आपका ईस्टर से बनता है, लेकिन आपके एक्रेलिक की अगर मैं बात करूं तो इसको आर्टिफिशियल वूल कहा जाता है। और एक्रेलिक की मदद से देखो ऊन से सस्ती होती है एक्रेलिक, और एक्रेलिक की मदद से आपके स्वेटर बनाए जाते हैं, ठीक है, आपकी शॉलें बनाई जाती है। ये चीप होता है बहुत, देखो यहाँ लिखा है मैंने चीप, फुल पावर, सस्ता, तो सस्ता एंड टिकाऊ बढ़िया माल मेरे दोस्तों आप लोगों का एक्रेलिक है, जिसे आर्टिफिशियल वूल कहते हैं। ये क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है। आर्टिफिशियल सिल्क रेयॉन को कहते हैं, ये आपसे पेपर में पूछते हैं। निम्नलिखित में से भौतिक परिवर्तन कौन से हैं दोस्तों? चलो मेरे भाई या फटाफट बता दो, निम्नलिखित में से फिजिकल चेंजेस, भौतिक परिवर्तन कौन से हैं? यार आप ना लाइव काउंट को इंक्रीज करो यार भैया, कम से कम 500 स्टूडेंट्स तो लाइव आने चाहिए। मैं आप लोगों की बड़ी बड़ी क्लासेस लूंगी, बेहतरीन मैराथन लूंगी, एकदम बढ़िया आपकी तैयारी कराऊंगी, लेकिन आप लोग लाइव आओगे। निम्नलिखित में से कौन से सेट हैं जो भौतिक परिवर्तन है? Shredding of paper, baking cake, bursting cracker, boiling water का होना, फूड का कुक होना, रस्टिंग ऑफ आयरन होना, पेपर का जलना, सेटिंग ऑफ मिल्क, दूध का दही बनना, या फिर ग्लास का टूटना और बॉइलिंग वाटर। चलिए गाइस मुझे जल्दी से बता दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। भौतिक परिवर्तन, देखो अपने दिल से दो सवाल पूछने होते हैं भौतिक और रासायनिक परिवर्तन का क्वेश्चन करने के लिए। पहला सवाल दिल से पूछा कि क्या कुछ नया बना, दिल ने बोला नहीं बना, भौतिक परिवर्तन। आपने दिल पे हाथ रख के बोला मेरे भाई कुछ नया बना, दिल ने बोला बना बना बना, केमिकल चेंज, रासायनिक परिवर्तन। फिजिकल चेंज रिवर्सिबल होते हैं, हम वापस पुरानी स्थिति पे आ सकते हैं। केमिकल चेंज इरिवर्सिबल है, हम वापस पुरानी स्थिति पे नहीं आ सकते यार, ठीक है। तो आपका ग्लास ब्रेक हुआ और आपका पानी बॉयल हुआ, जैसे ही आपका ग्लास टूटा आप फेविक्विक लगा के मेरे दोस्तों से जोड़ दो ना, ठीक है, ऑब्वियसली जुड़ जाएगा, कुछ नया तो नहीं बन रहा है, ग्लास है टूट के ग्लास ही है, ठीक है, भौतिक परिवर्तन। बॉइलिंग ऑफ वाटर, जल जो है बॉयल होकर बना रहा है वेपर्स, वाष्प। अब वेपर्स भी H2O है, पानी भी H2O है। हम इन वाष्पों को इकट्ठा करके फिर से इनके तापमान को दोस्तों कम कर कर हम फिर से इसको पानी बना देंगे, क्या बड़ी बात है, बन सकता है पानी। तो हम वापस पुरानी स्टेट में आ सकते हैं और कुछ भी नया ना बने उस परिवर्तन को भौतिक परिवर्तन कहा जाता है। गाइस इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताना है आपको, जो कि हम नेक्स्ट क्लास के अंदर देखेंगे, ठीक है। सेशंस को शेयर करते रहो, लाइव आते रहो। 10 बजे, ठीक 10 बजे 10 AM पर टेस्टबुक SuperCoaching के ऊपर टेट पीआरटी चैनल पे मेरी क्लास होती है। जो हायर लेवल की साइंस सीखना चाहता है, यानी कि 6 से 8 वर्ग का पेपर 2, पेपर बी मतलब पार्ट बी की जो साइंस सीखना चाहता है, 6 टू 8, 9 टू 10 दोस्तों उसको आना है शाम को टीजीटी पीजीटी चैनल पे 6 बजे। ये दोनों बातों में फर्क है। अगर आप सोचो कि एक ही सेशन है साइंस का, नहीं, दो सेशन है। ये पार्ट ए है जो हर पेपर में पूछी जाएगी, जिसमें जनरल साइंस आएगी, जनरल चीजें आएंगी। पार्ट बी पूरा साइंस सब्जेक्ट है, बायो केमिस्ट्री फिजिक्स, उसमें हायर लेवल की आएगी, वो मैं शाम को 6 बजे कराती हूँ। दोनों क्लास अलग है, ये मत सोचना मैम ये सब्जेक्ट वाली हो रही है, इतने इजी क्वेश्चन, भाई ये जनरल पेपर है, उस क्लास में आओ धुआं उड़ेगा।
तब आपको पता चलेगा इजी क्वेश्चन, एकदम बढ़िया हाई लेवल के मस्त क्वेश्चंस। तो गाइस क्लासेस के अंदर जुड़ते रहने का thank you Ranju कह रहे नाइस सेशन, धन्यवाद गाइस। कल अपन फिर मिलते हैं एक धमाकेदार क्लास के साथ। आप लोग प्लीज सेशन के लिंक को कॉपी करते चलो, शेयर करते चलो, मैक्सिमम जितने लोगों में शेयर करते चल सकते हो, और इस क्वेश्चन का राइट आंसर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में देना, ठीक है। Welcome Bittu. अर्चना श्री, मैं प्लेलिस्ट के लिए बात कर लूंगी यार, प्लेलिस्ट आपको बनवा दूंगी। तो बाय गाइस। हाँ ये फर्स्ट से फिफ्थ के लिए, ठीक है। दूसरी बात, ये जो क्लास है लेट स्टडी कह रही है मैडम आपकी क्लास टेक्स्ट बुक पे कितने बजे है? देखो मेरी क्लास टेक्स्ट बुक पे दस बजे होती है सुबह और छह बजे होती है यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। पेड बैच का टाइम अलग है। जो जो पेड बैच लेना चाहता है रितिका कूपन कोड को इस्तेमाल करके ले सकता है और अपनी तैयारी को धुआंधार कर सकता है, गर्दा उखाड़ सकता है एग्जाम में। तो bye guys, thank you so much, thanks for watching. शाम को छह बजे मिलते हैं अगले यूट्यूब।